नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Sarkari Job Sangam यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bihar board matric के रिजल्ट को लेकर कि आखिर बिहार बोर्ड जो है मैट्रिक का रिजल्ट कब तक जारी करेगा। साथ ही आप लोगों को रिजल्ट कहाँ से और किस वेबसाइट से चेक करना है, जिससे कि जिस दिन रिजल्ट आए आप लोग बिना किसी सर्वर के प्रॉब्लम के अपना रिजल्ट आसानी से चेक कर पाओ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों bihar board matric का रिजल्ट चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने Mobile फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोलना है। उसके बाद में आपको सर्च बार में टाइप करना होगा Sarkari Sangam डॉट कॉम। इस प्रकार से आपको लिखना है Sarkari Sangam डॉट कॉम, उसके बाद सर्च करा देना है। जैसे आप सर्च कराएंगे W W dot Sarkari Sangam dot com की जो वेबसाइट है कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगी और इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। यहाँ पे आप ऊपर ही देख सकते हैं लिखा है बिहार बोर्ड टेंथ रिजल्ट 2022 इंतज़ार हुआ ख़त्म। तो आपका रिजल्ट जो है जल्द ही जारी होने वाला है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नया पेज खुल के आ चुका है और यहाँ पे महत्वपूर्ण सूचना में बताया जा रहा है कि बिहार बोर्ड दसवीं का जो परीक्षा का परिणाम है वो किसी भी वक्त जारी किया जा सकता है। हालांकि इसके बारे में जो भी न्यूज़ है मैं अभी आगे आपको उसे भी दिखा देता हूँ। बाकी रिजल्ट जो है जैसे ही जारी होगा, रिजल्ट जारी होने के बाद में आपको रिजल्ट डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आना होगा। डाउनलोड टेंथ रिजल्ट के सामने आपको क्लिक here, इसी के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में आपको अपना रोल नंबर, रोल कोड जो भी मांगेगा आपको डाल के अपना रिजल्ट चेक कर लेना है। लेकिन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि रिजल्ट के बारे में बताया गया है कि कभी भी हो सकता है जारी। अब इसके बारे में क्या लेटेस्ट न्यूज़ है मैं आपको उसे भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो न्यूज़ है bihar board matric के रिजल्ट को लेकर बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ है। Bihar board tenth result date 2022। Motihari के परीक्षा केंद्रों में आज यानी कि 24 मार्च को सुबह साढ़े नौ बजे से बारह पैंतालीस यानी कि बारह पैंतालीस तक जो है री एग्ज़ाम कराया गया था, जो कि मैथ का पेपर लीक हुआ था तो उसी का री एग्ज़ाम हुआ है। इसी की वजह से थोड़ा आपका रिजल्ट जो है डिले हो रहा है। साथ साथ में बताया जा रहा है कि अब जो है इन पेपरों की जांच के बाद ही रिजल्ट जो है जारी किया जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी कि बी एस ई बी की मैट्रिक परीक्षा 2022 में शामिल हुए 16 लाख से अधिक परीक्षार्थियों को अपने रिजल्ट का जो है इंतजार बना हुआ है। लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार रद्द किए गए मैथ्स के पेपर के अलावा बाकी पेपरों का जो मूल्यांकन की प्रक्रिया है पूरी तरह लगभग पूरी की जा चुकी है। बोर्ड द्वारा जो है इस महीने के अंत तक जो है रिजल्ट जो है घोषित किए किए जाने की पूरी संभावना है। यदि सब कुछ ठीक रहा तो बताया जा रहा है कि रिजल्ट जो है 30 मार्च तक जो है, यानी कि आज 25 मार्च है तो रिजल्ट जो है 30 मार्च तक जो है घोषित कर दिया जाएगा। बाकी आप लोग जो है इस वेबसाइट को जो है विजिट करते रहिए Sarkari Sangam डॉट कॉम को। जैसे रिजल्ट आएगा सबसे पहले आपको रिजल्ट वहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।